Navratri आने से पहले घर से निकाल दें इन चीजों को, इस कारण माता रानी हो जाती है नाराज। नौ दिनों तक हम माता रानी को प्रसन्न करने में लगे रहते हैं, लेकिन हमारी छोटी सी गलती के कारण माता रानी हमसे नाराज हो जाती है और हमें पूजा का फल प्राप्त नहीं होता और हम अपनी किस्मत को दोष देने लगते हैं। कुछ ही दिनों में नवरात्रि की शुरुआत होने वाली है। नवरात्रि आने से पहले महिलाएं घर में कर लें ये पांच काम, तो माता रानी हो जाएगी प्रसन्न और बरसाएगी अपार धन। तो चलिए जान लेते हैं नवरात्रि आने से पहले किन चीजों को घर से हटा देना चाहिए। टूटा फूटा सामान। घर से टूटे फूटे बर्तन या पुराने फटे कपड़े साफ सफाई के दौरान घर से निकाल देने चाहिए। इन चीजों से घर में नकारात्मक ऊर्जा बढ़ने लगती है, जिस कारण घर में तंगी, बीमारी, धन हानि बढ़ने लगती है। माता रानी हमेशा साफ सुथरे स्थान पर रहना पसंद करती है, इसलिए नवरात्रि से पहले इन चीजों को घर से जरूर हटा दे। घर से हटा दे अशुद्ध चीजें। नवरात्रि आने से पहले घर की अच्छी तरह से साफ सफाई करें। नवरात्रि के दौरान घर में मांस मदिरा जैसी चीजें नहीं लानी चाहिए। साथ ही प्याज लहसुन का सेवन भी नहीं करना चाहिए। जिस घर में कलश स्थापना होने वाली है, उस घर में पवित्रता का पालन करना जरूरी माना जाता है, अन्यथा माता रानी नाराज हो जाती है। घर से हटा दे मूर्तियां और तस्वीरें। नवरात्रि आने से पहले घर के मंदिर की अच्छी तरह से साफ सफाई करने के बाद खंडित मूर्तियां और तस्वीरें घर से हटा देनी चाहिए। इन मूर्तियों को खंडित माना जाता है, इनमें भगवान वास नहीं करते हैं। मुख्य द्वार पर बनाए ऐसा निशान। धर्म शास्त्रों में स्वास्तिक बहुत ही शुभ चिन्ह माना जाता है। किसी भी शुभ काम को करने से पहले मंदिर में स्वास्तिक जरूर बनाया जाता है। जहां ऐसा चिन्ह बना होता है, वहां देवी देवता जरूर आते हैं। घर की दक्षिण पूर्व दिशा में रखें स्वच्छता। शास्त्रों के अनुसार दक्षिण दिशा में देवी दुर्गा का वास माना जाता है, इसलिए इस दिशा में पूजा करना बेहद शुभ होता है। पूर्व दिशा में पूजा करने से चेतना का विकास होता है, तो पूजा के समय दक्षिण दिशा में मुख करने से मानसिक शांति मिलती है।